C I E T N C E R T के ज़रिए पेश है सफ़ा नंबर सैंतालीस। Sabaq-8 Sach Ki जीत। एक बादशाह था, उसे शेरो शायरी से बड़ी दिलचस्पी थी। एक दिन उसने कुछ शायरों को बुलाया और उन्हें अपने दरबारियों में शामिल कर लिया। उनकी तनख्वाहें भी मुकर्रर कर दीं। कुछ ही दिनों के बाद बादशाह ने देखा कि सभी शायर आपस में लड़ते हैं, एक दूसरे से हसद करते हैं और एक दूसरे को नीचा दिखाने की कोशिश करते हैं। जब दरबार में आते हैं तो खुशामदी बन जाते हैं और इनाम पाने के लिए बादशाह की तारीफ करते हैं। उन शायरों में एक शायर ऐसा भी था जो बादशाह के बुलाए बगैर दरबार में नहीं जाता था। वो ना बादशाह की खुशामद करता और ना उसकी तारीफ में शेर पढ़ता था। उसका नाम फ़िरोज़ था। बादशाह ने बहुत जल्द उन शायरों को पहचान लिया कि कौन कैसा है। एक दिन उसने सबको दरबार में बुलाया और ऐलान किया कि जो मेरी सच्ची तारीफ करेगा उसे एक हीरा इनाम में दिया जाएगा। ये सुनकर सब शायरों ने तैयारियां शुरू कर दीं। खूब शेर कहे और बादशाह की तारीफ में ज़मीन आसमान एक कर दिए। हर एक ये सोचकर खुश था कि हीरा उसे ही इनाम में मिलेगा। सफ़ा नंबर 48। उसके बाद बादशाह ने एक दिन सभी शायरों को दरबार में बुलाया और कहा,
मेरी तारीफ में जिसने जो कुछ लिखा है सुनाए।
एक शायर उठा और आगे बढ़कर उसने अपनी नज्म सुनाई। दरबारियों ने उसकी बड़ी तारीफ की। बादशाह ने उसे एक हीरा इनाम दिया। वो सलाम करके खुश होकर बैठ गया। उसके बाद दूसरे शायर ने अपनी नज्म सुनाई। दरबारियों ने उसकी भी तारीफ की। बादशाह ने उसे भी एक हीरा इनाम में दिया। वो भी खुश होकर सलाम करके बैठ गया। इसी तरह सारे शायरों ने अपनी अपनी नज़में सुनाई और हीरा इनाम में लेकर खुशी खुशी बैठ गए। फिरोज अपनी जगह बैठा रहा, उसने कुछ नहीं सुनाया। बादशाह ने कुछ नाराज होकर कहा।
तुमने क्या लिखा है सुनाओ।
फिरोज ने कहा।
अगर बादशाह सलामत मेरी जान बख्श दें तो सुनाऊं।
बादशाह ने फौरन कहा।
जाओ, तुम्हारी जान बख्श दी गई, सुनाओ।
फिरोज ने कहा।
ऐ बादशाह, तू आलिम और अक्लमंद है, शायरों की इज़्ज़त करता है, लेकिन घोड़े और गधे को एक ही अस्तबल में बांधता है।
इस तरह उसने बादशाह की बहुत सी कमजोरियाँ गिना दी। दरबारियों को बड़ी हैरत हुई और उन्होंने सोचा कि बस अब इस शायर की खैर नहीं, ज़रूर मारा जाएगा। मगर दरबारियों को उस वक्त और हैरत हुई जब नज्म सुनने के बाद बादशाह ने फिरोज को भी एक हीरा इनाम में दिया। दरबार ख़त्म होते ही सभी शायर हीरे की कीमत लगवाने के लिए खुशी खुशी जौहरी के पास गए। फिरोज को भी अपने साथ ले गए। जौहरी ने हीरों को देखकर बताया कि सबके हीरे झूठे हैं, सिर्फ़ फिरोज का हीरा सच्चा है। दूसरे दिन बादशाह ने फिर सभी शायरों को दरबार में बुलाया और पूछा।
इनाम पाकर कौन खुश और कौन रंजीदा है?
शायरों ने शिकायत की कि फिरोज के हीरे के सिवा सारे हीरे झूठे हैं। बादशाह ने मुस्कुराकर जवाब दिया,
हम्म इसमें ताज्जुब की क्या बात है? जिसने झूठी तारीफ़ की, उसे झूठा हीरा मिला, और जिसने सच्ची बात कही, उसे सच्चा हीरा मिला।
बादशाह का ये जवाब सुनकर सारे शायर शर्मिंदा हो गए। सफ़ा नंबर उनचास। एक, लफ्ज और मानी।
मुकर्रर करना,
तय करना।
हसद,
जलन।
नीचा दिखाना,
जलील करना।
खुशामदी,
ऐसा शख्स जो किसी को खुश करने के लिए उसकी झूठी या सच्ची तारीफ़ या बड़ाई बयान करे। चापलूस।
ज़मीन आसमान एक कर देना,
बहुत कोशिश करना, बढ़ा चढ़ाकर बात कहना।
आलिम,
जानने वाला, बहुत पढ़ा लिखा।
अक्लमंद,
अक्ल वाला, होशियार।
अस्तबल,
घोड़ों के बांधने और रहने की जगह।
जोहरी,
जवाहरात की परख और कारोबार करने वाला।
रंजीदा,
उदास।
ताज्जुब,
हैरानी, अचंभा। दो, सोचिए, बताइए और लिखिए।
अलिफ, बादशाह को किस चीज़ से दिलचस्पी थी?
बे, शायर बादशाह की तारीफ़ किस लिए करते थे?
जीम, बादशाह ने दरबार में क्या ऐलान किया?
सफ़ा नंबर पचास। दाल, बादशाह फिरोज से क्यों नाराज़ हुआ?
हे, बादशाह ने फिरोज को सच्चा हीरा क्यों दिया?
तीन, खाली जगहों को दिए हुए अल्फाज से भरिए।
तारीफ़, दरबारियों, शायरों, ताज्जुब, मुस्कुरा, जोहरी, हीरे। अलिफ। एक दिन बादशाह ने कुछ शायरों को बुलाया और उन्हें अपने खाली जगह में शामिल कर लिया।
बे, वो ना बादशाह की खुशामद करता और ना उसकी खाली जगह में शेर पढ़ता था।
जीम, ये सुनकर सब खाली जगह ने तैयारियाँ शुरू कर दी।
दाल, सभी शायर खाली जगह की कीमत लगवाने के लिए खुशी खुशी खाली जगह के पास गए।
हे, बादशाह ने खाली जगह कर जवाब दिया, इसमें खाली जगह की क्या बात है?
चार, इन लफ्जों से जुमले बनाइए।
खुशामद, दरबार, हीरा, नाराज़, इज़्ज़त, इनाम, हैरत।
पाँच, उस्ताद की मदद से इन लफ्जों के वाहिद बताइए।
जमा, अशआर, शोरा, उलमा, इनामात, जवाबात।
छः, पढ़िए, समझिए और लिखिए।
अलिफ, शायर आपस में लड़ते हैं।
बे, हसद करते हैं। सफ़ा नंबर इक्यावन।
जीम, बादशाह की तारीफ़ करते हैं।
दाल, उसने अपनी नज्म सुनाई।
इन जुमलों में लड़ते हैं, हसद करते हैं, तारीफ़ करते हैं और नज्म सुनाई अल्फाज इस्तेमाल हुए हैं, जिनसे किसी काम के करने या होने का पता चलता है। ऐसे लफ्जों को फेल कहते हैं।
यहाँ दिए हुए लफ्जों को इस्म और फेल के मुताबिक लिखिए।
बादशाह, बुलाया, दरबार, लड़ते, इनाम, दिखाना, फिरोज, जाना, हीरा, पढ़ना, मिलना, घोड़ा, कहना, अस्तबल।
सात, बताइए कि ये जुमले सही हैं या गलत।
अलिफ, बादशाह के दरबार में सब शायर मोहब्बत से रहते थे।
सही या गलत।
बे, फिरोज भी बादशाह की खुशामद करता था।
सही या गलत।
जीम, बादशाह ने खुश होकर सभी को एक एक हीरा दिया।
सही या गलत।
दाल, हीरा लेकर सभी अपने अपने घर चले गए।
सही या गलत। आठ, दिए गए लफ्जों के मुतज़ाद लिखिए।
शुरू, बाद, नीचा, सच्चा, जवाब, आलिम, अक्लमंद, नाराज़।
सफ़ा नंबर बावन।
नौ, इन जुमलों को दुरुस्त करके लिखिए।
अलिफ। बादशाह को शेर व शायरी को बड़ी दिलचस्पी थी।
बे, उसकी नाम फिरोज था।
जीम, बादशाह ने उसे एक हीरा इनाम से दिया।
दाल, ये सुन से सब शायरों ने तैयारियाँ शुरू कर दिया।
हे, इसके बाद दूसरे शायर से अपनी नज्म सुनाई।
दस, बादशाह और फिरोज पर दो दो जुमले लिखिए। ग्यारह, बुलंद आवाज से पढ़िए और खुशखत लिखिए।
मुकर्रर, खुशामदी, फिरोज, अस्तबल, इनाम, रंजीदा।
इसी के साथ ये Sabaq यहीं पर ख़त्म हुआ। अभी आप सुन रहे थे Sabaq-8 Sach Ki जीत। समय रिकॉर्डिस्ट बटीलैंग लिंगदोह, समय फनकार परवेज गौहर और शिमाइला परवेज। एडिटिंग हिदायतकार और तख्लीककार विमलेश चौधरी। पेश करदा C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.